Hello guys, you are most welcome on A to Z motivational. आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं यूपी बोर्ड और CBSE BOARD वाले अभ्यर्थी किस तरह से करें अपनी तैयारी और कैसे बनाए स्टडी प्लान और किस तरह से बनाए रूटीन जिससे कि वे 90 प्लस स्कोर अचीव कर सकें। परीक्षा शुरू होने में लगभग दो महीने का समय बचा हुआ है। यदि आप तय समय और एक रणनीति के तहत आप अपनी तैयारी करें तो अच्छे अंक प्राप्त कर सकते हैं। किसी भी परीक्षा में अच्छे मार्क्स के लिए सबसे ज़रूरी होता है स्टडी प्लान, जिसे सोच समझकर बनाना ज़रूरी होता है। स्टडी प्लान के अनुसार जो भी छात्र परीक्षा की तैयारी करता है, ऐसा माना जाता है कि वह फाइनल परीक्षा में अच्छे मार्क हासिल करता है। इसी के साथ स्टडी प्लान से हर एक व्यक्ति को यह मालूम हो जाता है कि कौन सा विषय कब पढ़ना है और किस विषय को कितना समय देना है। आज हम आपको यही बताने वाले हैं कि आप स्टडी प्लान कैसे बनाएंगे और कितना समय किस सब्जेक्ट को देंगे। आइए हम आपको बताते हैं अब कि आपको क्या करना है। अब आपके पास इतना वक्त नहीं है कि आप डिटेल से स्टडी करें। आपने टेक्स्ट बुक को तो पढ़ ही लिया होगा, अब सिर्फ इन बातों पर ध्यान दीजिए जो नोट्स आपने बनाए हैं और जो अनसोल्ड पेपर हैं उनको रिवाइज करने का समय है। ज़्यादा से ज़्यादा आप जो है प्रीवियस ईयर के अनसोल्ड पेपर को उठाइए और उन्हें हल करते जाइए। और इसके अलावा आपके पास क्वेश्चन बैंक हैं, उसमें जो मोस्टली बोर्ड में पूछे गए सवाल हैं उनको आप जो है शुरू में दोहराइए। प्रत्येक विषय को समय देना है और उसी के हिसाब से अपना जो है टाइम टेबल को मैनेज कीजिए। सबसे पहले आपको उन सब्जेक्ट को चूज करना है जो आपको डिफ़िकल्ट लगते हैं, जैसे मैथ हुआ और इंग्लिश और साइंस। इसमें जो है मैथ को आपको सुबह की शिफ्ट में पढ़ना है और शाम की शिफ्ट में जो है आप इंग्लिश और साइंस में से ले सकते हैं और बाकी बचे हुए टाइम में आप हिंदी और एसएसटी जैसे सब्जेक्ट को ले सकते हैं। ब्रह्म मुहूर्त में पढ़ना अनिवार्य बताया गया है कि इस वक्त जो भी आप सब्जेक्ट पढ़ोगे वो मेमोरेबल रहता है, अर्थात याद ज़्यादा रहता है। ऐसे में आप जो है चार बजे सुबह उठ जाइए और उठने के बाद जो है सबसे पहले आप अपने इष्ट देव को याद कीजिए और अपने फ्रेश करके अपने को और उसमें मैथ लीजिए और एक घंटा जो है मैथ की कैलकुलेशन कीजिए। पाँच बजे से सवा पाँच बजे के बीच आप जो है रेस्ट कीजिए और ऐसे में जो आपको टी या कॉफ़ी वगैरह मिल जाए तो वह ले लीजिए। उसके बाद जो है आप साइंस का रिवाइज कीजिए छः बजे तक और फिर उसके बाद जो है आपको आध घंटा आराम करना है। इस दौरान आपको जो है वॉकिंग या योगा वगैरह करें तो बेटर है। और उसके बाद फ्रेश होने के बाद आपको जो है सात बजे से आठ बजे तक इंग्लिश को पढ़ना है।
और इसके बाद जैसे ही आप इंग्लिश को पढ़ के हटेंगे, उसके बाद जो है आप जो है नाश्ते का टाइम हो जाएगा। आपका जो है नौ बजे से दस बजे तक आप नाश्ता कीजिए और इस दौरान जो है कुछ रिफ़्रेश हो जाइए, यानी कि आप जो है टीवी देख सकते हैं, कुछ मनोरंजन गाने सुन सकते हैं, जिससे आपका दिमाग तरोताज़ा हो जाएगा। फिर जो है आप साढ़े दस बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक आपको पढ़ाई करनी है। ऐसे में आप अपनी मनपसंद का कोई भी विषय ले लीजिए जो आपके लिए उपयुक्त हो। फिर आपका जो है लंच का टाइम हो जाता है। आप लंच ब्रेक लेने के बाद आप फिर जो है एक बजे से अपनी पढ़ाई पर जुट जाइए। अब आपको जो है सैंपल पेपर हल करने हैं अनसोल्व पेपर को। उनमें आप जो है कसम खा लीजिए कि आपको एक पेपर प्रतिदिन हल करना है। और आपको जो है छः बजे तक स्टडी करने के बाद आप जैसे ही सात बजे स्टडी के लिए बैठेंगे तो आपको मॉक टेस्ट के लिए टाइम निकालिए अपना एक घंटा। इस तरह से शेड्यूल के अनुसार आप काम करेंगे और बीच-बीच में अपने लिए जो है मनोरंजन का वक्त भी निकालेंगे। और इस तय समय पर यदि आप स्टडी मेंटेन करते रहेंगे, प्रॉपर स्टडी करेंगे तो I am sure कि आप जो है 90 प्लस से भी ऊपर मार्क्स लेकर आएंगे। ओके गाइज, I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप कमेंट्स करके हमें बताइएगा कि ये शेड्यूल आपको पसंद आया या नहीं। तो इससे बेहतर शेड्यूल के लिए आप कमेंट्स कीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then okay, bye bye.